Good morning students. Welcome to TSN the school. Today we will read English chapter 8 A White Conch. Students, conch means होता है शंख। शंख जो कि सी शोर्स पे समुद्री किनारों पर मिलते हैं उसके बारे में ये चैप्टर है। ये एक्चुअली जो चैप्टर है आपका वो फिशरमैन्स की जो लाइफ है रूटीन लाइफ है उसके बारे में है। उसको थोड़ा सा हमें बताया गया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है। So let's start. It was evening on the sea shore. Sea shore means होता है समुद्री तट या समुद्र का किनारा। समुद्र किनारे शाम के वक्त की बात है, ये सीन बता रहे हैं उसका। ये शाम है समुद्र किनारे की तरफ। The sun went down in the sea and the clouds in the sky were red and orange. तो वहाँ का सीन बता रहे हैं हमें कि जो सन है वो नीचे जाता जा रहा है, ऐसा लग रहा है समुद्र में जा रहा है वो। और जो क्लाउड्स हैं, क्लाउड्स मीन्स बादल, बादल हैं जो आकाश में वो रेड और ऑरेंज कलर के हो गए हैं। देखो आपको दिख भी रहा होगा पिक्चर में कि ऐसा लग रहा है कि सन जो है सी के अंदर जा रहा है। The fisherman came out of their huts. जो फिशरमैन, फिशरमैन मीन्स होता है स्टूडेंट्स मछली को पकड़ने वाला, तो उसे हम बोल सकते हैं मछुआरा। मछुआरे जो थे अपने घरों से, झोंपड़ियों से बाहर आ गए and push their boats into the sea, और उन्होंने अपनी जो बोट्स हैं नावों को समुद्र में धकेल दिया उसमें। क्योंकि फिशरमैन का क्या काम होता है, फिशरमैन जो होते हैं फिशेस पकड़ने का ही काम करते हैं ना, तो इसलिए वो समुद्र में अपनी बोट्स को डाल देते हैं। Their women and children stood on the shore and waved goodbye to them. उनकी जो लेडीज़ थी उनके घरों की और बच्चे थे वो समुद्र के किनारे पर खड़े थे और उनको बाय कर रहे थे, हाथ हिलाते हुए बाय करते हैं। इट वॉज ऑलरेडी डार्क, पहले ही अंधेरा हो चुका था। The fisherman sat and rowed their boats. Fisherman जो है अपनी बोट्स के अंदर बैठ गए और उसे चलाने लगे। स्टूडेंट्स, रोड मीन्स जो बोट्स को चलाने के लिए चलाते हैं तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं वर्ड को हिंदी में खेना। तो अपनी बोट्स को वो खेने लगते हैं, चलाने लगते हैं। The sky was dark above them. जो आकाश था वो पहले से ही अंधेरा हो चुका था, तो ऊपर से अंधेरा था। The sea was black all around them. तो जो स्काई का जो कलर था वो रिफ्लेक्ट हो रहा था पानी में तो जो चारों तरफ़ से काला हो गया था सी ऐसे अंधेरा दिख रहा था ना, इसलिए वो काला हो गया था। They rowed for two hours and then stop उन्होंने अपनी नाव को एक तरीके से दो घंटे तक चलाया और फिर रोक दिया। क्योंकि वो सी के एक तरीके से मिडिल में पहुँच गए, बीच में पहुँच गए थे ना तो उन्होंने वहाँ रोक लिया। They threw their nets into the sea उन्होंने फिर क्या किया? और वहाँ पर, जहाँ पर उन्होंने रोका अपनी बोट्स को, वहाँ पर उन्होंने समुद्र में अपने नेट्स को, यानी कि जाल को फेंक दिया। थ्रू मीन्स फेंकना, नेट्स, जाल। They caught big fish and small fish, fat fish and thin fish. उन्होंने बड़ी मछली, छोटी मछली, मोटी और पतली पतली मछली, सभी तरह की मछलियों को उसने, उन्होंने उसमें पकड़ा। Then the fisherman rowed their boats back to the shore और उसके बाद में फिशरमैन जो थे अपनी नाव को खेते हुए, चलाते हुए वापस किनारे पर आ गए। They were very tired वे बहुत थक गए थे। टायर्ड मीन्स थक जाना। By this time it was morning इस समय तक सुबह हो चुकी थी। The women and children came out of their huts जो औरतें थी और बच्चे थे अपनी झोंपड़ियों से बाहर आ गए थे। And stood on the wet sand और गीली रेत पर खड़े थे। क्योंकि समुद्र के पास थे ना तो वहाँ की जो रेत थी सैंड मीन्स रेत रेत गीली थी। तो वेट मीन्स गीला, गीली रेत पर खड़े थे। एवरी वन वॉज़ हैप्पी हर कोई खुश था। The children jumped up and down और बच्चे जो थे खुशी से उछल रहे थे ऊपर नीचे। The fisherman jumped off the boats and pushed them on to the sand जो मछुआरे थे अपनी बोट से कूदे और उनको बोट्स को सैंड में एक तरफ़ धकेल दिया, क्योंकि पानी में रहती है तो वो चलती है ना, इसलिए सैंड में उनको लगा दिया एक तरीके से स्टैंड पे जैसे लगा देते हैं अपन किसी भी व्हीकल को, ऐसे उन्होंने अपनी बोट्स को उसमें लगा दिया। Then the women took the fish out of the boats और फिर जो औरतें थीं उन्होंने क्या किया, उन्होंने फिशेस को उसमें से, बोट्स में से बाहर निकाल लिया and put them in big baskets और उनको बड़ी टोकरी में रख लिया। बास्केट्स मीन्स टोकरियाँ। They put the baskets on their head उन्होंने उन टोकरियों को अपने सर के ऊपर रख लिया and walked off to the market और मार्केट के लिए चल दी। ये फिशरमैन्स की यही लाइफ होती है स्टूडेंट्स कि वो तो फिशेस पकड़ते हैं सीज़ में जाके और जो उनकी विमेंस हैं, उनके घरों की जो औरतें होती हैं वो उनको लेकर उनको सेल आउट करने के लिए मार्केट में जाती हैं।
Then the man smiled and walked to their huts with the children. औरतें मार्केट चली गई और आदमी जो लोग थे वो क्या करने लगे, वो मुस्कुराने लगे और अपने बच्चों के साथ में उनकी झोपड़ियों में चले गए। A fisherman gave a big white conch to his son. एक मछुआरे ने एक बड़ा सफ़ेद सा शंख अपने बेटे को दिया। क्यों वो पानी में जाते हैं तो वहाँ मिलते हैं ना बहुत सारे, तो एक फिशरमैन ने अपने बेटे को ला के दिया। The boy blew on his conch and it said vroom. Boy ने उसमें फूंक मारी शंख के अंदर और उसमें से आवाज़ आई व्रूम, आवाज़ आई उसके अंदर से ना। All right students, your chapter is over now. Now difficult words. जो इस चैप्टर में कुछ नए वर्ड्स आए हैं, डिफ़िकल्ट हैं आप लोगों के लिए, अभी देखे हैं इसी बार, तो उनका हिंदी मीनिंग देखेंगे अब हम। इवनिंग, इवनिंग मीन्स होता है स्टूडेंट शाम। फिशरमैन मछुआरा या मछली पकड़ने वाला। टायर्ड मीन्स थका हुआ। मॉर्निंग सुबह। चिल्ड्रन बच्चे। बास्केट्स टोकरियाँ। All right students, now back exercise time. Question A है आपका, tick the correct options. From where did fisherman came out? Option A sea, B huts, C house. Option A right है आपका, तो राइट ऑप्शन ए पे आप टिक कर लेंगे। Second, what did the fisherman caught in the net? A crocodile, B tortoise, C fish. Right answer is C fish. C पर आपको राइट टिक कर लेना है। Third, who took off the fishes out of the boats? A man, B women, C children. B women पे राइट टिक कर लेना है। एक बार फिर से देख लीजिए स्टूडेंट्स, फर्स्ट का ए आंसर है, बी सेकंड का सी एंड थर्ड का B. All right students, now answer the following questions. First है आपका, for how many hours did the fisherman row their boats? Answer, the fisherman rowed their boats for 2 hours. Question 2, what kind of fish did they catch? Answer, they caught a big fish, small fish, fat fish and thin fish. Question 3, when did the fishermen come back? Answer, they came back in the morning. Question 4, what did the women do with the fish?
Answer, they took the fish out of the boats and put them in big baskets. Question 5, what did the fisherman give to his son? Answer, the fisherman gave a big white conch to his son. Next question C, state true और फॉल्स। इसमें हमें स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, अगर राइट है तो टी लिख देंगे या ट्रू लिख देंगे और फॉल्स है तो एफ या फॉल्स लिख देंगे। All right students, first sentence है the fisherman could not catch anything. Sentence false है तो फर्स्ट में हम फॉल्स राइट डाउन करेंगे। सेकेंड, फिशरमैन वर टायर्ड, ये राइट है तो इसके आगे हम ट्रू लिख देंगे। सेंटेंस है third, women went to market to sell off the fishes, right sentence है, इसके आगे हम ट्रू राइट डाउन कर देंगे। Sentence 4, fisherman gave a big white conch to his son, correct sentence, so true mention कर देंगे। Sentence number 5, fisherman came back when it was evening, ये रॉन्ग है तो फॉल्स राइट डाउन कर देंगे। ऑल राइट स्टूडेंट्स, एक बार रिपीट कर देती हूँ। फर्स्ट में false, second true, third true, fourth भी true and fifth false. Okay, आपको डी वाला नहीं करना है, उसे हमने क्रॉस कर दिया है। और प्ले विद वर्ड्स में फर्स्ट है आपका match the following, write the name pictures also. आपको पिक्चर शो किए हैं प्लस उनके नेम भी दिए हुए हैं, तो आपको उनसे मैच करना है। ये आपको सेल्फ करना है students, as a homework book में ही करना है। सो, आपका चैप्टर यहीं कंप्लीट होता है with explanation, back exercise and difficult words. आप एक बार उसे खुद करके देख लीजिएगा, चैप्टर को रीड करके। नेक्स्ट जो वीडियो आएगा इसका पीडीएफ सेंड कर दी जाएगी ताकि आप इसका written work very neatly and properly कर सकें। Till then take care, thank you.